हेलो स्टुएंट्स वेलकम टो स्टुड़ी खजाना माइनेम इस विकास रिजन्स यह आज हमारा 31st लेक्चर है और हम एक नया चेप्टर स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं इस चेप्टर का नाम है ओप्टिक्स ठीक है ओप्टिक्स में कौन से दो पार्ट्स होंगे रे ओप्टिक्स और वेव ओप्टिक्स तो सबसे पहले चेप्टर नाइन में हम रीडाउट करेंगे रे ओप्टिक्स तो स्टुड़ेंस इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं चेप्टर नंबर नाइन रे ओप्टिक्स ठीक है तो ray optics को start करते हैं ray optics में generally क्या है students हम like light की study करेंगे ठीक है कि light एक particle है ठीक है या फिर एक wave के जैसे travel कर रहा है या फिर particle wave दोनों है like तुमने chemistry में read out भी क्या होगा structure of item second chapter में class 11th में कि light हमारे पास dual nature प्रपोस करते है like उसके पास वो behave करेगा particle के जैसे भी और वो behave करेगा एक wave के जैसे भी ठीक है जो हमारे पास last chapter था ठीक है chapter number 8 वहाँ पर हमने read out किya था कि light हमारे पास क्या है एक electromagnetic wave ठीक है light क्या भी है electromagnetic wave और अगर electromagnetic wave है तो हमारे पास उसमें क्या होगे electric field as well as magnetic field और साथ में जो हमारे पास direction of propagation है वो क्या रहेंगे perpendicular to both the fields ठीक है तो हमारे पास general students क्या है कि light कि study करेंगे कि यह electromagnetic wave है ठीक है electromagnetic waves यह हम read out कर जो कहें है पहले last chapter में कि हमारे पास यह एक light है इसमें electric field का component भी है और magnetic field का component भी है और साथ में यह propagate कर रहा है in the direction of propagation of wave vector k ठीक है तो k क्या हमारे पास propagation vector इसका value क्या था 2 pi by lambda अब next जो हमारे पास light है यह electromagnetic wave भी है मतलब transverse nature भी होगा मतलब जो इसके particles है वो oscillate करेंगे direction of propagation के perpendicular बट जो हमारे पास sound wave है वो longitudinal wave है वहाँ पर जो हमारे पास particles होंगे वो oscillate करेंगे to and from motion about mean position ठीक है next है हमारे पास जो light है यह behave करेगा particle के जैसे भी यह हम wave optics में read out करेंगे कि light particles जैसे कैसे behave करता है या फिर light and it's say ray ठीक है और हमारे पास क्या है light क्या है ray है ठीक है ray क्या होता हमारे पास generally मानलों की कोई source है ठीक है कोई lamp है like ठीक है या फिर हमारे पास sun है उससे जो rays है ठीक है जो भी rays emit करते हैं यह मनला है कि यह कोई source है, यह race emit कर रहा है, जो यह race है, यह particular directions में travel कर रहा है, divers कर रहे हैं इस particular source के लिए, बट यह travels भी करेंगे, तो हमारे पास यह सब क्या है, light race for this particular source, तो यह सब हमारे पास, light race, ठीक है students, अब हमारे पास है, यह light race हमारे पास क्या करेंगे, travel करेंगे, ठीक है, तो हमारे पास कोई एक source है, उस source ने light race को emit किया, और light race अब हमारे पास travel कर रहे हैं, ठीक है, अगर light race travel कर रहे हैं, इस source से हम infinitely अगर far away हैं, ठीक है, इस particular source से, तो हमारे पास यह सब light race है, यह सब travel कर रहे हैं, ठीक है, हमारे पास यह तो था race, मतलब कि light की study करना इन दी form of race, ठीक है, तो हमने rays की form में हम कुछ phenomenon को चेक करेंगे जैसे की reflection और reflection class 10 में देखो light की chapter में हमने already read out कर चुके है ठीक है light अपने साथ energy भी carry कर रहा है किसकी form में electric field as well as magnetic field ठीक है उनकी form में light अपने साथ energy carry कर रहा है साथ में इसका nature transverse है electric field, magnetic field, direction of propagation हमारे पास क्या रहेंगे perpendicular साथ में अब यह travel कर रहा है यह particular light तो हम इसके basis पे race के basis पे हम study करेंगे reflection phenomena reflection phenomena अभी के लिए reflections और reflections को चेक करता है उसके बाद हमारे पास different different phenomena से है interference, diffraction, polarization उन सब की भी study करेंगे हम light के basis पे but अभी के लिए race के help से हम reflection और reflection की study करेंगे next है हमारे पास जो phenomena है वो है reflection reflection phenomena में students क्या है generally हमारे पास की एक कोई medium है like हमारे पास ये कोई reflecting surface है ये हमारे पास mirror है और ये mirror का reflecting सर्फेस है जनरली क्या होगा incident light ray ये हमारे पास है reflected light ray और ये हमारे पास है normal अब यहाँ पर जनरली क्या होगा incident light ray with respect to normal जो भी एंगल सबस्टेंट करेंगा ये हमारे पास होगा angle of incidence और इसको हमारे परसेंट करेंगे small i से ठीक है मेरे प्यारे स्ट्रेंट्स अब देखो देहान से हमने क्या जारी डाउट किया reflection में कि एक light ray reflecting surface पे incident करेंगे ठीक है उस particular point से point of incidence ये हमारे पास होगया point of incidence या point of coincidence coincidence इसलिए incident light ray reflected light ray और normal ये normal ray नहीं है normal क्या है हमारे पास perpendicular इस surface पे इस particular point पे तो हमारे पास यहाँ पर यह point ओपॉइट कょंसिडर कर लेते है हैं ये हमारे पास होगया point of incidence point of incidence यहाँ पर क्या होगा incidence light ray with respect to normal जो भी एंगल सब्सेंड करेगा ये मारे पास होगा angle of incidence और reflected light ray विद रिस्पेक्ट टो नॉर्मल जो भी एंगल सब्सेंड करेगा ये हमारे पास होगा angle of reflection R, इसको मिदिनोट कर देंगे R से, ठीक है students, यहाँ पर generally क्या हो रहा है reflection में, कि light incident हुआ reflecting surface पे और same medium में reflect back कर गया, ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पर है angle I, इस angle of incidence, angle R, इस angle of reflection, अब देखो students, हमारे पास reflection को कैसे define कर सकते हैं, कि whenever a light ray travels from, travels in a medium and strikes at a particular reflecting surface, then it will reflected back in the same medium, ठीक है, और इसके कुछ lows हैं, उनकी हम study करेंगे, reflection के definition देख लेते हैं, when a light ray bounces back when a light ray bounces back into the same medium after striking a reflecting surface after striking a reflecting surface, ठीक है, एक reflecting surface पे, यह जो light ray हमारे पास bounce back कर गया, same medium में, जो हमारे पास यह फिनोमना है, यह फिनोमना क्या होगा, students हमारे पास reflection, अब हमारे पास इसके रिग, with respect to, हमारे पास reflected light ray, इसके कुछ फिनोमनास को study करते हैं, यह हमारे पास reflecting surface, यहाँ पर यह हमारे पास normal, यह हमारे पास incident light ray, यह हमारे पास है, reflected light ray, with respect to normal angle of incidence, with respect to reflected light ray, angle of reflection, अब हमारे पास यहाँ पर reflection में generally दो lows हैं, ठीक है, उन दोनों lows को study करते हैं, first हमारे पास, first, first low में हमारे पास angle of incidence is equivalent to the angle of reflection, ठीक है students, देखो प्यारे मेरे बच्चों, यहाँ पर क्या है, कि angle I, मितलब angle of incidence, angle R, angle of reflection, यह दोनों values reflection में क्या रहेंगे, same, means कि यहाँ पर, angle of incidence must be equal to angle of reflection, generally students, यह सब तुम्हें याद होना चाहिए, बट मैं जल्दी-जल्दी इसलिए बता रहा हूँ, ताकि तुम, यह already तुम study किया हुआ है, ठीक है, light के chapter में हमने already को study किया हुआ है, अब देखो, हमारे पास first low में क्या है, angle of incidence is equivalent to the angle of reflection, angle of incidence is equal to angle of reflection, मतलब incidence angle और reflection का angle दोनों reflection में क्या होंगे, same, अब हमारे पास low second, second low में है हमारे पास की incident light ray, हम consider कर लेते हैं, यह एक reflecting surface है, इस surface पे यह एक incident light ray है, और यहाँ पर यह हमारे पास एक normal है, और हमारे पास यह एक reflected light ray है, अगर ध्यान से देखेंगे students, यहाँ पर देखो की incident light ray, ठीक है, यह blue pen, reflected light ray, यह black pen, और साथ में जो मेरा finger है, यह point out कर रहा है normal, देखो ध्यान से अगर मैं इस plane को इस के towards लेके आँ, तो हमें देखो यहाँ पर क्या है, की incident light ray, reflected light ray, और normal तीनों लाई कर रहे, same plane में, ठीक है, तो second में है हमारे पास, the incident ray, the incident ray, reflected ray, and normal, all lie in the, all lies, in the same plane, ठीक है, means की, अगर मैं यहाँ पर एक plane draw करूँ, तो हमारे पास, इस particular plane में, incident light ray भी है, reflected light ray भी है, और normal भी है, means की incident light ray, reflected light ray, और normal, यह तीनों लाई कर रहे हैं, same plane में, ठीक है, तो हमारे पास यह होगा, low second, for the reflection, next study करते हैं, refraction, next try है, हमारे पास, refraction, refraction phenomenon, ठीक है students, देखो, refraction में क्या है, generally light, एक medium से दूसरे medium में travel कर रहा है, ठीक है, ठीक है, उसके साथ साथ और भी कुछ factors change करेंगे, वो हम बाद में study करेंगे, अभी के लिए बस इतना याद रखो, कि refraction में generally क्या है, light ray, एक medium से दूसरे medium में travel करेगा, तो अपनी direction को change कर देगा, ठीक है, जो भी यह phenomenon होगा, इस phenomenon का नाम रख देंगे, आप refraction, refraction, when light travels, when light travels, from one medium, from one medium, to the another medium, when light travels, from one medium, to the another medium, it changes its direction, known as the refraction, एक है, when light travels, from one medium, to another medium, it changes its direction, this phenomena is known as the refraction, अब देखो students, यहाँ पर generally क्या है, हमारे पास की, कोई एक surface है, ठीक है, यह surface, divide कर रहा है, दो mediums को, like हमारे पास, यह यहाँ पर है, medium one, और यहाँ पर है, medium second, medium first, हम consider कर लेते, sorry, medium first, अभी के लिए consider कर लेते, air, medium second, अभी के लिए consider कर लेते, glass, यहाँ फिर water भी consider कर सकते हैं, like medium one है, हमारे पास air, और medium second है, हमारे पास, water या फिर glass, अब देखो, जो air है, ठीक है, यह क्या होगा, optically rarer medium, मतलब इसके particles के बीचे कुछ distance होगा, एक particular volume consider करेंगे, तो particle से बीचे कुछ distance होगा, water या glass, यह optically denser medium है, मतलब यहाँ पर particles का density, एक particular volume consider करेंगे, तो वहाँ पर क्या होगा, जादा, इसलिए यह कैसा medium है, denser medium है, अब हमारे पास light ray travel कर रहा है, rarer to the denser, जरूरी नहीं है, वो travel कर सकता है, denser to rarer भी, तो हमारे पास generally क्या होगा, light ray अपने path को change करेगा, ठीक है, तो हमारे पास generally क्या होगा यहाँ पर, यह वह incident light ray, और हमारे पास यहाँ पर, ठीक है, यह हमारे पास है, incident, light ray, अब यह जब strike करेगा इस surface को, तो यह अपनी directions को change करेगा, ठीक है, like, अगर same medium है, तो यह इधर travel करेगा, but light अभी के लिए travel कर रहा है, air to glass या water, तो यहाँ पर generally क्या होगा हमारे पास, यह अपनी directions को change करेगा, ठीक है, यह हमारे पास है एक normal, यहाँ पर, यह angle eye है, angle of, हमारे पास incident light है, मतलब angle of incidence, angle eye, angle of incidence, next है हमारे पास, यह light ray अपनी directions को change करेगा, ठीक है, light ray travel कर रहा है, rarer to the denser medium, इसलिए इसने अपनी directions को change कर दिया, ठीक है, यह bend कर गया, यह हमारे पास light ray towards the normal, ठीक है, अब यह light ray को travel करना था, यहाँ, but यह bend कर गया, towards the normal, ठीक है, अपनी original position से bend कर गया, क्यों, यह travel कर रहा है, rarer to the denser medium, तो हमारे पास, जब भी light ray, किसी भी rarer, से denser medium में travel करेगा, तो हमारे पास वो bend करेगा, towards the normal, ठीक है, और हमारे पास, देखो, strengths, यहाँ पर क्या होगा, angle R, this is not angle of reflection, this is angle of reflection, क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों, हम यहाँ पर क्या study कर रहे है, reflection को, ठीक है, तो angle R, is equal to, angle of reflection, ठीक है, मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमारे पास क्या हुआ, angle of incidence, और angle R, angle of reflection, angle of I, और angle of R, equal नहीं होगे, ठीक है, जैसे reflection में क्या था, एक लोब बन गया था, angle I, equal to angle R, बट, यहाँ पर, angle I, is not equal to the angle of, reflection, और यह, O point, यह हो गया आर पास, point of incidence, यह point of coincidence, ठीक है, मतलब एक ऐसा point, जहाँ पर incident light ray, reflected light ray, और normal meet कर रहे हैं, एक surface पर, ठीक है, एक ऐसी surface, जो दो mediums को, divide कर रहा है, अब हम देखते हैं, यहाँ पर, दो points चेक करते हैं, when, light ray, travels, from, rarer, to the denser medium, then, it bends, towards the normal, light ray, जब rarer to denser medium, travel करेगा, तो bend करेगा, towards the normal, next, when, light ray, light ray, travels, from, denser to the rarer medium when light ray travels from the denser to the rarer medium it bends away from the normal ठीक है यह हमाँ पास दो case है कि light ray rarer to denser है तो bend कर जाएगा towards the normal अगर move कर रहा है denser to rarer तो bend करेगा away from the normal तो हम यह इनको study कर लेते हैं like first case को कि light ray travel कर रहा है rarer to the denser जो rarer medium है उससे light ray travel कर रहा है to the denser medium तो हमारे पास यहाँ पर generally क्या होगा कि यह light ray है हमारे पास इसको travel तो ऐसे करना चाहिए था but rare to denser travel कर रहा है तो हमारे पास यह bend कर जाएगा towards the normal अब जो rarer है ठीक है इस medium का कुछ ना कुछ refractive index होगा उससे represent कर लेते हैं mu1 से denser medium का mu2 इस case में mu2 is greater than mu1 ठीक है यह refractive index क्या है मतलब की यह हमारे पास हमें बताएगा like first medium air है और second medium कोई भी है like glass है water है oil भी हो सकता है यहाँ पर तो light ray जब ऐसे travel करेगा like air to glass तो इसका speed change कर जाएगा तो जो refractive index है यह term हमें बताएगा like ratio of speeds मतलब की एक light ray एक medium से दूसरे medium में जब travel करेगा तो उसके speed कैसे change करेगी वो ratio इस refractive index से find out कर सकते हैं next है हमारे पास students की light ray travel करेगा denser to the rarer denser to the rarer इस case में हम study करेंगे एक particular light ray के लिए यह light ray जब hit करेगा यहाँ पर इस particular surface को इसको travel तो ऐसे करना चाहिए था but यहाँ पर यह travel कर रहा denser to the rarer तो यह bend करेगा away from the normal इसमें bend करेगा towards the normal इसमें bend करेगा away from the normal और यह हमारे पास क्या है refracted light ray ठीक है देखो हमने यहाँ पर study भी क्या है कि यह है incident light ray और जो हमारे पास यह है refracted light ray ठीक है students तो हमने यहाँ पर study किया अगर travel कर रहा denser to the rarer तो हमारे पास यह bend करेगा away from the normal same as it is यहाँ भी यह angle of incidence, angle of reflection, angle of incidence, angle of reflection sorry यह है angle of reflection है reflection नहीं ठीक है reflection में क्या है same medium में bounce back करेगा अब हम कुछ lows को study करते हैं reflection फिरोमना के लिए तो इसमें हमारे पास first low है low first low first में है एक particular medium के लिए और एक particular light ray के लिए ठीक है हम एक light कर लेते हैं मानलो green light ठीक है उसको हम एक medium से दोसरे medium में travel करा रहे हैं like हमारे पास blue light है वो हमारे पास travel कर रहा है air to water ठीक है अब देखो यहाँ पर इसको पहले समझ लेते हैं कि यहाँ पर है मानलो air और यहाँ पर है water हमारे पास है यहाँ पर एक light ray यह light ray है blue ठीक है यह हमारे पास है blue light ray यह travel कर रहा है air to the water मतलब travel कर रहा है raral to the denser तो यह bend करेगा towards the normal ठीक है अपने पास से deviate करेगी अपना पास change करेगा यह light ray अब हमें ध्यान से देखना है यहाँ पर यह होगा angle of incidence यह होगा angle of reflection यह है incident light ray यह है refracted light ray यह होगा normal यह होगा point of incidence और point of coincidence अब यहाँ पर हमें study करना है जब भी air water होगा और एक particular angle of incidence और यह blue light ray ठीक है यह green भी हो सकता है violet भी हो सकता है ठीक है red भी हो सकता है इन सब के लिए like हम यहाँ पर सिरफ consider कर रहे है blue को लिए ठीक है तो सिरफ blue के लिए हमारे पास हमें यहाँ पर relation मिलेगा sign of angle of incidence to the sign of angle of reflection is equal as to constant ठीक है students यहाँ पर हमें एक relation मिला sign of angle of incidence to the sign of angle of reflection जब भी यह ratio करेंगे एक particular light ray के लिए और एक medium जो कि separate कर रहा है दो mediums को like air water कर लिए तो same mediums होंगे न like air water तो हम जब भी angle of incidence same रखेंगे blue light ray के लिए तो यह bend कर जाएगी towards the normal ठीक है तो हमारे पास ही होगया first low की sin i to the sin r is equal as to constant तो यहाँ पर है हमारे पास for a particular for a particular light ray of given color and given medium for a particular light ray of given color and given medium when it travels from one medium to the other medium then ratio of sin of angle of incidence and sin of angle of refraction इसे constant ठीक है तो हमारे पास यह ratio क्या रहेगा हमेशा constant second low second low second low में है incident light ray incident light ray normal और जो हमारे पास reflected light ray है यह हमारे पास lie करेंगे हमारे पास students same plane में जैसा की reflection में हमने study क्या था कि वहाँ पर क्या था incident light ray और हमारे पास reflected light ray और normal वो like कर रहे थे same plane में same as it is यहाँ भी incident light ray reflected light ray और normal यह like करेंगे same plane में तो यहाँ पर है यह transparent medium जो कि separate कर रहा है दो mediums को तो यहाँ पर हो गया medium second यह एक light ray है यह normal rarer to denser try out कर रहे ठीक है तो bend कर जाएगा towards the normal और यहाँ पर यह एक plane है इस plane में incident light ray भी होगा reflected light ray भी और normal भी एक ही plane में तीनो lie करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास है second law में the incident ray normal the incident ray the normal and the refracted light ray and the refracted light ray and the refracted light ray all lie in the all lie in the same plane तो मतलब हमारे पास यह lie करेंगे same plane में next हम study करते हैं spherical mirrors को spherical mirrors ठीक है तो हम स्टेडी करेंगे अब spherical mirrors को तो हर पास spherical mirrors में generally हैं दो types के mirror के हम स्टेडी करेंगे एक concave और convex ठीक है तो first होगा हमारे पास concave mirror second होगा हमारे पास convex mirror इन दो mirrors के हम generally study करेंगे first होगा हमारे पास concave second होगा convex concave में generally हमारे पास क्या होगा की यह हमारे पास है concave mirror इस mirror में reflecting surface है curved inverse ठीक है और हमारे पास convex mirror में reflecting surface है curved outwards ठीक है अगर हम मानलो एक spoon ले ठीक है तो इस spoon के अगर मैं outer surface को मानलो polished कर दे तो inside का जो curved का inverse का surface है यह act करेगा हमारे पास जैसे की concave mirrors के ठीक है मतलब हम इसको ऐसे relate कर सकते हैं समाझ सकते हैं अगर मैं मानलो same spoon को inside से हम कर दे polished तो जो हमारे पास outer surface है वे act करेगा reflecting surface के जैसे और जो अब mirror होगा यह क्या होगा convex mirror अब हमारे पास कुछ terms को हम study कर लेते हैं यह particular reflecting surfaces के लिए concave और convex में जो center होगा reflecting surface का यह center होगा pole इसको हम denote करेंगे P से ठीक है P हमारे पास क्या होगा pole next है हमारे पास center of curvature center of curvature होता है यह spherical mirror जिस भी sphere का part है उसका जो भी center है वो होगा हमारे पास center of curvature next C होगा हमारे पास center of curvature P होगया pole next है हमारे पास C यह होगा हमारे पास center of curvature next है हमारे पास principal axis मतलब the line passing through the pole in the center of curvature is known as the principal axis ठीक है यह हमारे पास होगा principal axis same as it is convex के case में भी कि यहाँ पर भी है यह होगा center of curvature और यह भी हमारे पास क्या होगा principal axis ठीक है यह हमने यहाँ पर study किया concave के लिए और convex के लिए अब इनके कुछ properties study करते है like हम study करते हैं पहले concave के लिए ठीक है अब देखो concave में generally क्या है हमारे पास कुछ terms को हम और define करेंगे like principal focus of concave mirror इसको हम कैसे define कर सकते हैं कि यह pole है यह center of curvature और जब हमारे पास light rays travel करेंगे from the मानलों कि infinity से light rays travel करेंगे किसी object से और यह travel करेंगे towards this mirror यह हमारे पास है incident light rays जब यह incident light ray इस mirror को strike करेंगे तो यह reflect back करेंगे ठीक है और हमें याद रखना है कि angle of incidence is sequence to the angle of reflection next है हमारे पास center of curvature से जहां भी यह first light ray मानलों यह first light ray है यह second light ray है जहां भी यह light ray hit कर रहा है तो यह हमारे पास इस point को मैं consider कर लेते हैं ए ठीक है तो इस a point के incidents पे मतलब जो light ray first a point पर incident हुआ इस point पर जो मैंने c से इस point तक एक line draw कर दिया dotted यह line act करेगा ऐसे normal तो normal के साथ incident light ray angle substan करेगा i तो यहां पर ही में पास क्या होगा इसके opposite side में reflected light ray तो हमारे पास first light ray reflection होगा कुछ ऐसे first light ray का second जो light ray है इसमें भी same as it is जब यह reflect back करेगा तो यह pass करेगा इस point के ठूँआप और यह point है f मतलब की जितने भी light rays इस concave mirror में जो की object infinity पे है वहाँ से travel कर रहे है reflection के बाद यह सब के सब light rays एक point से pass करेंगे और यह point होगा हमारे पास principle focus of this concave mirror ठीक है यह मारे पास f इस principle focus of concave mirror ठीक है और जो pole और focus के बीचे जो भी distance है यह हमारे पास होगा focal length p और f में जो भी distance है इसको represent करेंगे small f से और यह हमारे पास होगा focal length यहाँ पर हमने principle focus को define कर दिया same as it is यहाँ पर हम कुछ convex जो mirror होगा next है हमारे पास concave convex अब study करते हैं convex के लिए convex में भी हमारे पास same as it is है यह principal axis यह pole यह center of curvature यह एक light ray incident हुआ parallel to the principal axis यहाँ भी एक light ray incident हुआ parallel to the principal axis यह light ray हम क्या करेंगे इस point को consider कर लेते हैं इस point को consider कर लेते हैं यह first incident light ray second incident light ray center of curvature से A और B point पर हम dotted line draw करते हैं वो एक्ट करेंगे ऐसे normal ठीक है तो A point यह B point यह हो गया यह हो गया angle of incidence यह भी हो गया angle of incidence अब हमारे पास क्या होगा यहाँ पर reflection sorry reflection होगा यहाँ पर reflection इसलिए होगा क्योंकि यह mirror है तो यहाँ पर यह reflect करेंगे तो reflect कुछ ऐसे करेंगे light rays ठीक है और same as it is यहाँ भी reflect करेंगे कुछ ऐसे इन light rays को हम पीछे extend कर देंगे तो यह light rays 1 prime और 2 prime यह light rays ऐसे appear करेंगे यह इस F point से merge out होगे ठीक है मतलब F point से निकल के आ रहे हैं यह दोनो light rays 1 prime as it is 2 prime तो हमारे पास जो यह F है यह हमारे पास क्या होगा principal focus of this convex mirror और जो pole और focus के बीच में जो भी distance है यह हमारे पास होगा focal length तो हमारे पास F is principal focus of convex mirror ठीक है तो हमारे पास यह होगा principal focus of convex mirror अब हम light rays के कुछ rules study करते हैं उनके basis पे हम ray diagrams को draw करेंगे तो हमारे पास जो first है rule number first उसमें है कि हमारे पास जितने भी incident light rays रहेंगे जो कि हमारे पास moon कर रहे हैं concave mirror के लिए study कर लेते हैं same as it is applicable होंगे convex case में भी means कि यह हमारे पास हम consider कर लेते हैं principal axis जितने भी incident light rays parallel to this axis reflection के बाद यह सब light rays एक common point से moon करेंगे और यह common point होगा हमारे पास focus ठीक है तो यहां फर्स रूल जितने भी incident light rays parallel to the principal axis after reflection will pass through a particular point and this point will lie on the principal axis ठीक है मितलब जो भी light rays होंगे parallel है principal axis के reflection के बाद एक point से pass करेंगे और यह point lie करेगा principal axis पे ठीक है तो हमारे पास यह था first rule second है second rule में है हमारे पास की अगर मैं assume कर लो एक particular incident light ray हमारे पास focus के तूर pass कर रहा है ठीक है तो reflection के बाद यह particular light ray pass करेगी हमारे पास parallel to the principal axis ठीक है समझाया कि कोई भी light ray अगर focus के तूर pass कर रहा है reflection के बाद mirror में यह light ray हमारे पास travel करेगा parallel to the principal axis second point अब third rule है third rule में है हमारे पास की यहाँ पर pole focus center of curvature अगर हमारे पास कोई light ray incident हुआ pole के उपर तो यह हो गया angle of incidence तो ओब्लिकली hit कर रहा है p point पर ठीक है तो हमारे पास ओब्लिकली reflect back करेगा यह same medium में क्योंकि reflection है angle r angle of reflection ठीक है तो यहाँ पर मेरे पास angle i equal to angle r यह low first में भी valid है second में भी valid है ठीक है हम देख भी सकते हैं इसको center of curvature से एक डॉटर line ब्रो करो angle of incidence angle of reflection same as it is हम second में भी study कर सकते हैं तो यह था हमारे पास third rule fourth fourth में है हमारे पास key pole focus center of curvature अगर कोई light ray हमारे पास center of curvature से pass कर रहा है hit करेगा इस mirror को अपने path को retrace back करेगा क्योंकि यहाँ पर angle of incidence और angle of reflection zero डिए ठीक है तो light ray अगर हमारे पास pass कर रहा है center of curvature से तो reflection के बाद यह light ray अपने path को retrace back करेगा तो यह था हमारे पास कुछ rules same rules हमारे पास applicable होंगे as it is convex mirror मेंगी तो हमने concave के लिए study कर लिए same as it is यह सब rules applicable है convex mirror के लिए as it is अब हम relation find out करते है between focal length and the radius of curvature यह radius of curvature क्या है कि pole और center of curvature के बीच में जो भी distance है वो होगा radius of curvature pole और जो capital F है उसके बीच में जो भी distance है यह मारपास होगा focal length of that particular mirror तो हम अभी study करते है relation between F and और R ठीक है R होगा हमारे पास radius of curvature और F होगा हमारे पास focal length तो हमारे पास है यह relation between focal length and R capital R capital R होगया radius of curvature तो radius of curvature और focal length इनके लिए हम relation find out करते हैं तो हमारे पास है यहाँ पास student एक कन के mirror है यहाँ पे pole है focus center of curvature हमारे पास generally क्या होगा कि यहाँ पर एक incident light ray को हम incident कराते हैं parallel to the principal axis यह हमारे पास एक incident light ray parallel to the principal axis reflection के बाद यह light ray पास करेगा focus के थूँ center of curvature से हमने एक line draw कर दिया इस मानलों की x point की अब हमारे पास generally हाँ पर क्या होगा कि incident light ray जो भी angle सबस्टेंट करेगा यह होगा angle of incidence i यह गा angle of reflection दोनो values same है तो i को हम consider कर लेते हैं हभी के लिए angle i equal to angle r इसे करेंस to sum angle theta इसको तुम beta, theta, phi कुछ भी angle consider कर सकते हैं delta ठीक है कोई भी angle लो वो सब same है ठीक है यहाँ पर क्योंकि angle i equal to angle r तो इसका naming हम कुछ भी कर सकते हैं अभी के लिए हम इसका naming consider कर लेते हैं theta तो हमारे पास अंगल भी हो गया theta angle r is also equal to theta तो हमारे पास next है angle x, f, and p यह exterior angle है for the triangle x, f, and c तो हमारे पास यह angle हो जाएगा 2 theta अब हमने x से principal axis पे एक normal draw कर दिया और इसको हम consider कर लेते हैं n n point ठीक है x से हमने principal axis पे एक normal draw कर दिया यह normal है m अब हमारे पास generally है कि principal axis center of curvature यह जो distance है यह r है principal axis sorry pole और center of curvature जो distance ही हो गया capital r मतलब radius of curvature pole और capital f focus जो भी distance है यह हमारे पास focal length हो गया f अब हमारे पास यहाँ पर generally दो triangles है तो in triangle c x m c x m में हमारे पास है angle 10 theta which is equivalence to perpendicular by base perpendicular हो गया हमारे पास x m to the base is equivalence to cm next है हमारे पास in triangle f x p ठीक है triangle है हमारे पास x f p in triangle f x sorry m ठीक है अब भी हमने इसका question नहीं किया है तो f x m यहाँ पर है हमारे पास 10 2 theta is equivalence to x m by f m ठीक है f m one का radio ठीक है तो हमारे पास यह हो गया 10 2 theta is equivalence to x m to the f m अब हमारे पास हम assume करेंगे students कि theta बहुत small है if theta and 2 theta are small then we can say that 10 2 theta is equivalence to 2 theta and 10 theta is equivalence to some theta 10 2 theta 2 theta के equal है 10 theta theta के equal है तो हमारे पास यहाँ से हम replace कर सकते हैं theta is equivalence to x m by c m theta is equivalence to x m by c m and 2 theta and that is equivalence to x m by f m x m by f m ठीक है ठीक है स्टेंट्स तो अब हम क्या करते हैं इन दोनों values का ratio हमारे पास दो equations होगे theta equal to x m by c m to the 2 theta which is equivalence to x m by f m अब हम जनरली यहाँ पर एक approximation करेंगे कि जो c m distance है ठीक है m और p points just कौन sides करने वाले है तो यह भूत पास-पास में है m b और यह pole का p points भी तो हम यहाँ पर approximation कर सकते हैं कि c m is a class to हम यहाँ पर approximation कर रहे हैं if m and p are close in a then c m is a class to c p and f m is a class to f p इन values को भी replace कर देते हैं first और second equations में तो हमारे पास यहाँ पर हो गया first equation theta is a class to x m भी रख लेते हैं इसको x m को भी x p रख सकते हैं तो गया x p by c m is a class to c p and 2 theta is a class to यहाँ पास हो गया x p to the f m f p दोनों values का हम ratio रखेंगे तो हमारे पास ratio भी कर सकते हैं और theta का value भी substitute कर सकते हैं first का second में तो हमारे पास यहाँ पर है 2 theta यह हो गया x p to the c p is a class to x p by f p तो हमारे पास x p से x p cancel out तो हमारे पास यहाँ पर हो गया 2 times of f p is a class to c p और f p हमारे पास क्या हो गया focal length और c p हमारे पास क्या हो गया radius of curvature देखो दिहां से students इस case में capital R is the radius of curvature small f is the focal length and this is the distance between f and p तो हम यहाँ से conclude कि कि two times of focal length is a class to radius of curvature यहाँ कि हमारे पास focal length और R is radius of curvature अगर कोई mirror है उसका radius of curvature अगर 16 cm है तो focal length क्या हो गया हमारे पास 8 cm क्योंकि focal length radius of curvature का हमारे पास क्या होगा हाँ same as it is इसको हम convex mirror के लिए भी prove कर सकते हैं वहाँ भी हमारे पास radius of curvature is two times of focal length अब हम sign conventions check कर लेते हैं in case में sign conventions में generally हमारे पास है ये concave या convex mirror मानलों कि concave mirror का case study कर लेते हैं same applicable होगा convex के case में भी ये pole incident light race travel करेंगे हमारे पास left hand side से ठीक है incident light race अगर travel करेंगे left hand side से तो हमारे पास ये pole pole के जो left hand side में like हमारे पास ये होगा positive ये negative ये positive ये negative तो pole के left hand side में जितने भी distance होगे ये सब रहेंगे negative ठीक है तो pole के left hand side में जितने भी distance होगे ये सब होगे negative pole के हमारे पास right hand side में जितने भी distance होगे ये सब रहेंगे positive pole के right hand side में जो भी distance है ये सब होगे positive principal axis के above principal axis के perpendicular Pr bicycle axis के हमार पास perpendicular जो भी distance होंगे यह हमार पास होंगे positive Principal axis के below जितने भी distance होंगे यह सब हम measure करेंगे negative sign के साथ like हमारे पास कोई object इस mirror के left hand side में है ठीक है इसको जल्दे से ड्रो करो पोस्ट करके वीडियो को और मानलो की कोई object है हमारे पास मानलो की हमने एक pencil को प्लीज कर दिया यहां पर ठीक है यह pencil इस pole के left hand side में है ठीक है अब हमारे पास क्या होगा जो भी एक तरह से object है इसका हम denote कर लेंगे पोसे इस object का distance हम measure करेंगे पोल से और यह pole के left hand side में है तो हमारे पास generally यहां पर क्या होगा यह distance मानलो की 10 cm पे है ठीक है तो हमारे पास value क्या रहा हो जाएगा object distance from the pole यह से close to minus 10 हमने negative sign इसलिए consider किया क्योंकि यह हमारे pole के left hand side में है image भी left hand side में ही होगा consider कर लेते है image कुछ 6 cm पे है ठीक है तो हमारे पास image distance होगा pole से वो क्या होगा minus 6 अगर यह object ठीक है हमारे पास इसके जो height है height of object यहां पर हम consider कर लेते है image यह होगा image height of image जो height of object होगा यह क्या होगा positive क्योंकि यह principal axis के हमारे पास perpendicular है और upward directions में height of image negative क्योंकि प्रिंसिपल axis के below है और downward directions में इसलिए value negative दो बस यह थे कुछ sign conventions next है हमारे पास कि यह sign conventions के बाद कि हम यहां पर study करेंगे mirror formula को अए खर्ष्पड़मस Mirror formula को study करते हैं मतलब कि हमारे पास objectal distance, image distance और focal length इनमें हम एक relation find out करेंगे Mirror formula It will help us To find out object object, image, object image distance and focal length ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पर जैसे कि एक mirror है इस mirror के कुछ focal length होगा, इस mirror के लिए कोई object distance होगा, object distance को हम denote करेंगे u से, image distance को हम denote करेंगे v से, तो हमारे पास u, v और f में एक relation मिलेगा, जो भी relation होगा, वो हमारे पास क्या होगा? mirror formula, इसका हम study करते हैं, इसमें generally है हमारे पास mirror formula में, concave mirror के लिए study कर लेते हैं, हमारे पास यहाँ पर है principal axis, इस, यह pole, कोई object है, इस object से एक light ray travel कर रहा है, mirror के towards, reflection के बाद, यह light ray हम assume कर लेते हैं, यहाँ से pass किया, और इसने एक image बना लिए, यह है object, यह है image, अब हमारे पास है, इसका reflection हुआ, तो कही ना कही हमारे पास एक normal भी light कर रहा है, incident light ray और reflector light ray के बीच में, तो पर से center of curvature, यहाँ से मिन एक dotted line draw किया, यह dotted line हमारे पास होगा, कि angle of incidence is equal to angle of reflection for this particular incident light ray, जो कि इस object से travel कर रहा है, अब हमारे पास है यहाँ पर कि angle of incidence को हम consider कर लेते हैं, theta, angle of reflection को भी consider कर लेते हैं, theta, तो कि दोनों values क्या होंगे, sin, object principal axis से साथ जो भी angle substand कर रहा है, इसको हम consider कर लेंगे, alpha, ठीक है, object हमारे पास जो भी angle substand कर रहा है, with respect to principal axis, alpha, center of curvature से, इस point पर, x point पर, जो भी हमारे पास dotted line है, यह angle substand करेगा, with respect to principal axis, यह हमारे पास होगा, बीटा, next, image जो भी angle substand करेगा, x point पर, यह होगा, हमारे पास, gamma, तो हमारे पास है, प, sorry, alpha, beta, gamma, अब हमारे पास, p से i तक, यह i मतलब image, जो भी distance है, यह distance होगा, हमारे पास, v, p से c तक, जो भी distance है, pole से, यह हमारे पास होगा, radius of curvature, p से, और तक, जो भी distance है, यह हमारे पास होगा, object distance, u, से हमने इसको denote कर दिया, अब हमारे पास है, generally, इसका हमें यहाँ पर study करना है, तो हम इसका naming कर देते हैं, like, orc, i, x, x से हम एक perpendicular भी draw कर देते हैं, तो perpendicular draw किया हमने, यह perpendicular का नाम रख देते हैं, ठीक है, अब हमारे पास, generally, हम study करते हैं, यहाँ पर, क्या, कि, in triangle, o, x, and c, ठीक है, पहले हम study करते हैं, in triangle, o, x, and c, o, x, c triangle में हमारे पास, sum of interior angle, is against to sum of, sorry, is against to the exterior angle, मतलब, एक triangle के, opposite side के, जो interior angles हैं, उनका sum, x, जो हमारे पास, triangle के, जो, exterior angle है, उसके equal होगा, यहाँ पर, like, o, x, c triangle में, alpha, plus theta, is against to beta, ठीक है, next, हमारे पास होगा, triangle, c, x, i, in triangle, c, x, i, c, x, i triangle में भी same, beta, plus theta, is against to gamma, अब हमारे पास है, यह होगा first equation, second equation, हमें यहाँ पर, एक relation find out करना है, u, v, और r में, तो first equation से हम theta का value, first equation से theta होगा, beta, minus alpha, वो value मैं put कर दूँगा, second equation में, तो उसका put करते हैं, तो beta, plus theta, theta होजाएगा, beta, minus alpha, is against to gamma, hence, gamma, is against to two times of beta, minus alpha, ठीक है students, तो यहाँ पर gamma, is against to two, beta, minus alpha, अब हमारे पास generally, यहाँ पर है, हमें एक relation मिल गया, कि gamma, beta, और alpha में, अब हमारे पास same, हम कुछ approximation कंसिडर करेंगे, यहाँ पर approximation जैसे कि, कि अगर angle small है, alpha, beta, gamma, अगर angle small है, तो इनको replace करेंगे, 10 alpha, 10 beta, और 10 gamma से, next है, if angles are small, then 10 alpha is against to alpha, 10 beta is against to beta, 10 gamma is against to gamma, तो यहाँ इसको यहाँ पर replace कर देते हैं, तो यह value हो गया, 10 gamma, इसका लिए टू टाइम्स हो, 10 beta, minus 10 alpha, तो हर पास यह relation मिल गया हम, हमें यहाँ पर, अब generally हम क्या करेंगे, 10 alpha, 10 beta और 10 gamma के value put कर देंगे यहाँ पर, अब देखो, 10 alpha, ठीक है, तो 10 alpha क्या होगा हमरे पास, xm to the om, 10 alpha, इसका लिए टू, xm to the om, 10 beta, ठीक है, 10 beta हमरे पास होगा, xm to the mc, next है हमरे पास, 10 alpha, 10 beta, 10 gamma, यह हमरे पास होगा, xm to the m i, image distance, यह हमरे पास, om, object distance, mc, ठीक है, यह हमरे पास होगा, roughly close to radius of curvature, अगर हमरे पास f nature का size small है, if, aperture is small, तो हम om को replace कर सकते हैं, op से, same mc को भी replace कर सकते हैं, pc से, mi को भी replace कर सकते हैं, pi से, यह values हम इस equation में plug कर देते हैं, ठीक है, हमारे पास यह equation है, 10 gamma, and 10 gamma equal to xm to the m i, m i को हम हम रप्लेस कर सकते हैं, pi से, 2 times of 10 beta, 10 beta, इस equal to xm to the mc, इस equal to pc, minus 10 alpha, 10 alpha is xm to the om, xm, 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 cancel out, pi है हमारे पास, image distance, pc है, radius of curvature, और जो om है, हमारे पास है, op, object का distance, तो हम पास यह हो गया, 1 by v, image distance, एक रप्लेस टू टाइमस of pc, radius of curvature, minus of 1 टाइमस of object distance, और हमने लास्ट ही relation में find out किया था, radius of curvature is 2 times of focal length, उसको भी हम यहां replace कर सकते हैं, like, 1 by v, is equal to 2 of 2 by f, minus 1 by u, 2 से 2 cancel out, hence, 1 by f, is equal to 1 by v, plus 1 by u, ठीक है, तो हम पास focal length, image, और image distance, और object distance, इन सब में हमें एक relation मिल गया, like, f, is focal length, u, object distance, and v, image distance, ठीक है, तो students हमने यहां पर क्या किया, एक relation find out कर लिया, focal length, image और object distance है, ओके students, आज की lecture का हम यहीं पर over करते हैं, thank you. बना हम वीं के बहों अबदी है, एककी और में डादी मिल शेदोग का दबद हैं,